हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। आज हम इस वीडियो में पुराने bangles का यूज़ करके बनाएंगे एक ट्रेंडिंग कड़ा या फिर ब्रेसलेट। सबसे पहले हम अपनी साइज़ की bangles लेंगे, दो bangles लेंगे और फैब्रिक ग्लू की हेल्प से इसको अच्छे से पेस्ट कर देंगे आपस में। फिर जिस भी कलर का हमें अपना bangle बनाना है उस कलर की silk thread लेके इसके चारों तरफ हम रैप कर देंगे। ये मैंने silk thread की 40 लाइंस ली हैं, यानी कि इसको 40 टाइम्स लपेट के तब मैंने इस कड़े को कवर किया है। फिर चार लाइंस की यानी कि चार धागे की एक पतली सी लाइन और ली है और फैब्रिक ग्लू लगा के इस धागे को पतला कर लिया है और एक needle में डाल लिया है। तो ये थी आज की हमारी पहली टिप। और फिर इस सुई धागे में डाल लेंगे पर्ल्स, जितने हमारे bangles को कवर कर जाए उतने हमें पर्ल्स डालने हैं। उसमें डालने के बाद जो हमें सबसे पहला पर्ल था उसमें से हमने needle को निकाल लेना है। इसमें से हमने needle को निकाल लेना है। उसके बाद हमें bangles पे चारों तरफ फैब्रिक ग्लू लगा देना है और पर्ल्स को पेस्ट कर लेना है, क्योंकि पर्ल्स इधर उधर भाग रहे हैं तो फैब्रिक ग्लू लगा के वो पर्ल्स एक जगह सेट हो जाएंगे। ये थी आज की हमारी दूसरी ट्रिप। तो आपको हमारे चैनल पर ऐसे बहुत सारी टिप्स एंड ट्रिक्स जानने को मिलेंगी जो और कोई चैनल आपको नहीं बताएगा। कोई भी diy करने में बहुत छोटी छोटी सी प्रॉब्लम्स आती हैं और हमें इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं पता चलता है, पर हमारे चैनल पे छोटी छोटी सी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन दिया जाएगा। तो इन्हीं प्रॉब्लम के सॉल्यूशन को जानने के लिए और टिप्स एंड ट्रिक्स को जानने के लिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए। इतना काम करने के बाद अपनी bangle को थोड़ा सूखने के लिए रख देंगे। फैब्रिक ग्लू को सूखने के लिए कम से कम टेन टू फिफ्टीन मिनट रखते हैं और फिर इतने में हम हैंगिंग्स बना लेंगे। एक head pin में या आई पिन में एक crystal डाला, एक drop shape का पर्ल डाला, एक्स्ट्रा वायर को कट करके एक लूप बना लिया और चैन के मैंने छोटे छोटे पीसेस कर लिए हैं जो छोटे से बड़े साइज में हैं। फिर jump ring ली है। jump ring में हमने kajri डाली है या इसको loreal भी बोलते हैं, lahriya भी बोलते हैं, बहुत सारे नाम उसको उसको जानते हैं। तो हमने एक jump ring में चार loreal डाली, फिर एक jump ring डाली, फिर चार loreal दोबारा से डाली। तो जो jump ring हमने इसमें डाली थी उस jump ring में हम फिर से loreal डालेंगे। ये प्रोसेस हमें चार बार रिपीट करना है। और सबसे पहले वाली jump ring में हमें अपने जो हैंगिंग बनाई थी drop shape की वो डालनी है और सबसे लास्ट वाली jump ring में हमें एक चैन डालनी है बीच में। इस तरह से हमें सेवन लटकन्स रेडी कर लेनी है। आप सेवन या फाइव जितना आपका मन चाहे उतनी लटकन्स रेडी कर सकते हैं। मैंने यहाँ छोटे से बड़े साइज़ में सेवन लटकन्स रेडी करी हैं। अब हम इस लटकन को bangles में लगाएंगे। सबसे पहले हमारी जो पर्ल्स सूख चुके हैं, फैब्रिक ग्लू को सूखने के बाद इन पर्ल्स का हम और अच्छे से सिक्योर करेंगे। यहाँ मैंने सिक्स बार धागे को लपेट कर एक धागा बना लिया है और अपने पर्ल्स को इस तरह से अच्छे से सिक्योर कर लेंगे। इससे बहुत अच्छे से हमारे bangles पे सेट हो जाएंगे और लास्ट में फैब्रिक ग्लू लगा के इसको अच्छे से सिक्योर कर देंगे। जो हमारे एक्स्ट्रा धागे निकले हुए हैं उसमें भी फैब्रिक ग्लू लगा के अच्छे से इसको चिपका देंगे। तो हमारी bangles ऐसी रेडी हो जाएगी। आप चाहे तो इसको ऐसे भी पहन सकते हैं, ये ऐसे भी बहुत सुंदर लग रही है। यहाँ सुई की हेल्प से सबसे पहले एक नॉट टाई लगा लेनी है इस तरह से।
और इसमें सब इस बात का खास ध्यान रखना है कि जब हम लटकन लगाए तो उसमें धागे आपस में उलझे नहीं। तो हमें धागे का साइज़ थोड़ा कम ही रखना है, ऐसा नहीं कि बहुत लंबा ले लेना है, नहीं तो वो बहुत ज़्यादा आपस में उलझेगा। फिर एक लटकन ले ली है और उसके फर्स्ट वाला जो चैन का होल है उसमें से needle को पास करा के फिर अच्छे से नोट टाई लगा दे दी है। कम से कम दो नोट टाई ज़रूर लगाइएगा क्योंकि इससे हमारा लटकन अच्छे से सिक्योर हो जाएगा और ये लूज़ भी नहीं पड़ेगा, अपनी जगह पे फिक्स रहेगा। नहीं तो कई बार क्या होता है कि जब हम नोट टाई नहीं लगाते हैं तो ये लटकन लूज़ हो जाती है और बहुत ढीली हो जाती है, जिससे bangle का लुक अच्छा नहीं आता है। ये थी हमारी आज की एक और ट्रिक। इसी तरह से मैंने बाकी की लटकन भी लटका ली है और आप लोगों ने मेरा चैनल भी सब्सक्राइब कर ही लिया होगा और एक लाइक और एक शेयर तो कर ही दिया होगा। कमेंट तो पक्का कीजिएगा, हम हर एक कमेंट का आंसर करते हैं। हमारे लिए एक एक सब्सक्राइबर बहुत ज़रूरी है क्योंकि एक एक सब्सक्राइबर से ही मिलियन सब्सक्राइबर बनते हैं और आप लोगों की हेल्प एंड सपोर्ट की वजह से ही हम 10 मिलियन सब्सक्राइबर के गोल तक पहुंचेंगे। हमारे चैनल पे आपको बहुत सारे पर्ल बीडेड बैग अलग अलग शेप में से circle shape, triangle shape, hexagon shape, round shape, mobile sling सबके ट्यूटोरियल मिलेंगे और उसमें भी आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो हमें कमेंट कीजिएगा, हम सबका आंसर ज़रूर करेंगे। और आपको बहुत सारे hair accessories, jewellery और बहुत सारे इंटरेस्टिंग DIYs भी देखने को मिलेंगे, जिससे आपको बनाने में और देखने में बहुत मज़ा आएगा। टाडा! तो रेडी हमारा pearl bangle कड़ा या ब्रेसलेट। आप लोगों को हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ एक लाइक और शेयर करते जाइएगा, सब्सक्राइब तो ज़रूर कीजिएगा। हम आपसे रोज़ मिलते हैं अपने DIY shorts के साथ। मिलते हैं एक नई DIY video के साथ, तब तक के लिए Radhe Radhe and keep watching.